नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे West Bengal State University, जो एक स्टेट गवर्नमेंट का यूनिवर्सिटी है। यहाँ phd admission का notification आया है 2021-2022 के लिए। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है West Bengal State University जो वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है और ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। यहाँ एडमिशन आप दो जगह देख सकते हो। यहाँ देखिए ऊपर, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। हाँ, तो यहाँ देखिए ऊपर मेंशन किया गया है एक एडमिशन का ऑप्शन, तो आप यहाँ से भी देख सकते हो, नहीं तो आप नीचे आप थोड़ा सा आओगे, यहाँ देखिए एक एडमिशन, बहुत सारे एडमिशन का जो लेटेस्ट notification ये सारे के सारे स्क्रॉल हो रहा है, तो आप चाहो तो यहाँ से भी आप देख सकते हो। तो सबसे अच्छा होगा हम यहाँ से देख लेते हैं। यहाँ देखिए एडमिशन ऑप्शन में आपको दिखाई देगा एक नोटिस, पूरा ऊपर मेंशन किया गया है, तो हम इसी नोटिस के ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो जितने भी सारे एडमिशन रिलेटेड नोटिस है आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा। तो मैं इसको फिर से थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ। हाँ, तो अभी आप यहाँ देख सकते हो जितने भी सारे जो नोटिस है आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, फर्स्ट जो नोटिस है आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ एक नोटिस मेंशन किया गया है, notification for admission to MPhil and PhD course 2021, department of education, English, philosophy, microbiology. तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। यही है आपका notification. मैं इसको फिर से जूम कर लेता हूँ। हाँ, तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ मेंशन किया गया है West Bengal State University और ये जो notification है, notification for admission in PhD programme, department of education, English, philosophy and microbiology. सिर्फ यही चार डिपार्टमेंट के लिए अभी ये एडमिशन प्रोसेस चल रहा है। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है, it is hereby notified that applications are invited in the prescribed format to for this PhD programme and department क्या है, जैसे कि हमने डिस्कस किए थे, एजुकेशन, इंग्लिश, फिलोसॉफी, माइक्रोबायोलॉजी। ठीक है, और इसके साथ साथ और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो लास्ट लाइन में, only NET, SET, JRF qualified candidates in the subject are eligible to apply. तो यहाँ अप्लाई करने के लिए आपके पास नेट, सेट, जेआरएफ होना चाहिए, क्योंकि इस बार इन्होंने आ, किसी भी प्रकार एंट्रेंस कंडक्ट नहीं कर रहा है। ठीक है, तो इसलिए इन्होंने इस साल जितने भी सारे जो आ, अभी एडमिशन चल रहा है ये सारे के सारे नेट, सेट, जेआरएफ के थ्रू में ही ले रहा है। ये कोविड के चलते ऐसे ही डिसीजन लिया गया है। तो आप देख सकते हो यहाँ एप्लीकेशन फ़ी के बारे में यहाँ मेंशन किया गया है, download form is to be submitted along with the application fee of one thousand rupees for general and five hundred rupees for S C S T candidate. ठीक है, तो यहाँ आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए नीचे एक एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, इसी फॉर्म को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इसको फिलअप करना है, फिलअप करने के बाद इसको आपको भेजना है।
एंड एप्लीकेशन फ़ी आपको जो देना है ये आप जाकर आप फिजिकली यूनिवर्सिटी में डिपॉजिट कर सकते हो, नहीं तो एक डीडी बना करके भी आप वहाँ जाकर दे सकते हो। और एप्लीकेशन भेजने का जो तरीका है ये आपको फिजिकली जाकर देना पड़ेगा, या आप चाहो तो भेज भी सकते हो, मगर भेजने का कुछ ऐसा कुछ तरीका इन्होंने नहीं बताया। सारे के सारे जो मेंशन किया गया है फिजिकल वे में कैसे आप अप्लाई कर सकते हो, इसी के बारे में ही ये बताया है। तो बाकी यहाँ कुछ मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो। फॉर फिलोसॉफी आपका जो रिसर्च एरिया इस सब्जेक्ट के ऊपर होना चाहिए, सोशल एंड पॉलिटिकल फिलोसॉफी के ऊपर होना चाहिए। और जो इंग्लिश लेकर यहाँ phd करना चाहते हैं, इंग्लिश का देखिए सारे के सारे सब्जेक्ट दिया गया है। आप यदि पर्टिकुलर इसी सब्जेक्ट के ऊपर आप रिसर्च करना चाहते हो तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। और इसके साथ साथ यहाँ देखिए नीचे मेंशन किया गया है, applicants are asked to submit a proposal of research work in 1000 words. आपको एक, एक हज़ार वर्ड्स का आपका एक रिसर्च प्रपोजल भी यहाँ देना पड़ेगा। बाकी आप यहाँ देख सकते हो टोटल कितना सीट्स वैकेंसी है डिपार्टमेंट के हिसाब से, subject education, English, philosophy, microbiology. PhD में टोटल जो सीट है, अभी एक्चुअली ये दोनों जो notification आया है यहाँ आपको बहुत जगह आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि एमफिल एंड phd, मगर अभी जो वैकेंसी है ये सिर्फ phd के लिए है, एमफिल के लिए नहीं है। तो एजुकेशन में जो टोटल जो सीट्स है ये आपका 15 सीट्स है, जनरल के लिए 8, एससी के लिए 3, एसटी के लिए 1, ओबीसी के लिए 2, ओबीसी बी के लिए 1, इस प्रकार का टोटल 15 सीट्स है। इंग्लिश के लिए टोटल 4, फिलोसॉफी के लिए टोटल 2, माइक्रोबायोलॉजी के टोटल 2। तो आप देख लेना कि आप कौन सा कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके लिए यहाँ सीट है कि नहीं। और इसके साथ साथ यहाँ जो रिसर्च इंटरेस्ट, जो रिसर्च एरिया मेंशन किया गया है, आप इस पर्टिकुलर रिसर्च जो एरिया है इसमें आप इंटरेस्टेड हो कि नहीं, तभी आप एडमिशन लेना, नहीं तो मत लेना, ठीक है। देन यहाँ देखिए एप्लीकेशन फ़ी के साथ साथ बाकी अदर कोर्स फी भी यहाँ मेंशन किया गया है, आप चाहो तो इसको देख सकते हो। और एमफिल के लिए तो अभी एडमिशन नहीं चल रहा है, और बाकी जो इंटरनेशनल स्टूडेंट है वो यदि एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए इतना जो कोर्स फी लगेगा आप यहाँ से देख सकते हो। और जैसे कि मैंने आपको दिखाया ये है इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट, और नीचे ये सारे के सारे इसको डाउनलोड करके आपको अप्लाई करना पड़ेगा। और इसका अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है, either in cash or in the form of the demand draft to the university counter from 11 AM to 3 PM। आप यदि काउंटर में डिपॉजिट करना चाहते हो तो इसका जो टाइमिंग है 11 AM से लेकर 3 PM तक। ये कब से शुरू हो जाएगा? ये 5 अगस्त से शुरू होगा। और इसका जो सबमिट करने का जो लास्ट डेट है ये है थर्टीथ सितंबर 2021, 5 अगस्त से लेकर thirtieth September 2021, only on Monday to Thursday, Monday Tuesday, Monday and Thursday, not to, Monday and Thursday यहाँ मेंशन किया गया है, टिल फर्दर नोटिस, ठीक है। सिर्फ यही दो डेट है। और candidates who want to submit the application fee in the form of draft must note that it should be payable in favour of West Bengal State University. तो इसको थोड़ा आप याद रखना।
ये जो एप्लीकेशन फ़ी है, ये जो पूरा notification है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो आपको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद एक बार पढ़िए, कम से कम, कम से कम एक बार पढ़िए, दो बार तीन बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, एक बार पढ़िए। पढ़ने के बाद आपको यदि सूटेबल लग रहा है तो आप अप्लाई कीजिए, ठीक है। और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, वहाँ जाकर आप इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हो। तो ये था इसका डिटेल्स। जो भी एडमिशन लेता, लेना चाहते हो आप ज़रूर एडमिशन लीजिए। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.